कर दिया है आप भी लोगतंतर के पर पर जाईए जल्दी से जल्दी अपने पोलिंग बूत पर और कर दीजिए मद्दान दे दीजिए अपना योगदान दुनिया देख रही है कुमीद भरी नजरों से भारत की तरफ और भारत को खरा उतरना है संकल्प से सिद्धी की और ले वो यह कह रहे हैं कि जनता के शीरबाद से हमने 2014 में 282 2019 में 303 इनके पूर्ण बहुमत की सरकारे बनाई जो 1984 के बाद बनी यह अपने आप में दिखाता है कि जनता ने बार बार विश्वास भारतियंता पार्टी पर किया मोधीजी पर किया और इस बार भी जनता का पूरा शीरबाद मिलने वाला है जहां तक मैं देख पा रहा हूं हम हिमाचल की चारों की चारों सीटें लोग सबाद जीतेंगे और 400 पार करके फिर एक बार हम चौके चक्या लगाने लेके यह रहे हैं चार के चार लोग सबाद छेए कि उडाव की मिलाब निश्वत तोर पर उसके बाद जो परिस्तितियां बनती हैं उस और हैं कि हिमाचल परदेश की सरकार जो भी रिजल्ट आता उसके बाद उसका भिश्य को बहुत ने यह अप उसे चुनाब में जंता को फेस करने के लिए तयार नहीं तो करें तो क्या करें तो मैं यही कहना चाहता हूँ आप चाहे एक तारीक को एक अठे हो कर जितनी मर्जी विपक्ष रन्निती बिना ले रन्निती इसके आसबास बनेगी कि हार का ठीकरा कि इस पे फोड़ना है और इसके बाद क्या-क्या बहाने लेकर सबने अलग-लग हो जाना है और पांच साल के लिए अब ये लोग जाएं थोड़ा ध्यान लगाएं ध्यान लगाएं कि अगला चुनाब पांच साल बाद कैसे लगना है देखिए जब आएंगे प्रधान मंतरी तो और उर्जा के साथ और такत के साथ देश को आगे भढ़ाएंगे मैं पूल विश्वास है कि जुस तरह से 10 वार्ष वानने प्रधान मंतरी ने देश को आगे भढाया, मारा देश बहुत आगे जाने के लिए दुनिया के विदो पर खराव उतरने के लिए तैयार है और विक्सित भारत का संकल्प सिद्धी तक ले जाने के लिए हम तैयार हैं मैं एक बाद जरू कहूंगा आज नए भारत की बुलंद तस्वीर जो दुनिया देख रही है उससे और उमीदें लोगों में जाग रही है और इस उमीदों को अफसर है नहीं उचाईयों पर लजाने का इसलिए मैं सबसे कहना चाता हूँ हमने तो चुनावों से पहले भी अगले पांच साल में क्या करना है परधान मंतरी जी के नेतरतब में पहले सौ दिन में क्या करने वाले हैं वो भी तय है और पच्चिस वर्ष का रूड में अपकी विक्सित भारत का क्या हो हम उस दिशा में चुनाव से पहले तैयारी कर रहे थे जब बाकी लोग अपनी रणनिती चुनाव के लिए नहीं